किसी ने comment में पूछा था कि हमारा म्यूचुअल फंड में रखा गया पैसा कितना सेफ है, तो बस वो बताने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, नहीं तो ये जो यहाँ पे कारनामा हुआ है वो वीडियो बनाने का मेरा मन था नहीं इस पर, लेकिन इस कारण से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि कितना सेफ है म्यूचुअल फंड में पैसा, आपको ये बताने के लिए। तो आपको पता है नई नई मार्केट में ये Samco mutual fund house AMC और इसका एक Samco Flexicap Fund 31 जनवरी को लॉन्च हुआ है, जिसका एनएफओ चल रहा था 17 जनवरी से 31 जनवरी तक, और लॉन्च होते होते Sebi का डंडा चल गया, एक महीने के अंदर ही डंडा चल गया, लॉन्च हुआ और डंडा चल गया Sebi का उसके ऊपर। Sebi जो रेगुलेटर है म्यूचुअल फंड्स की, स्टॉक मार्केट्स की, उसका क्यों? सबसे पहले इसके बीच इन्वेस्टर्स के साथ क्या हुआ इस पे बात करते हैं। तो उस स्कीम के अंदर में जो लोग भी इन्वेस्टेड थे उनको दो ऑप्शन दिए गए, या तो आप उसके अंदर इन्वेस्टेड रहो या तो उस स्कीम से आप एग्जिट करो, और एग्जिट करने पे आपको कोई एग्जिट लोड नहीं लगेगा, और तो और आपको 15% एक साल का जोड़ के कि जैसे जितने दिन आपका पैसा स्कीम के पास था उसका 15% पर एनम के हिसाब से जितने दिन तक पैसा था उसका आपको इंटरेस्ट भी पे करेगी स्कीम। तो यहाँ पे देख लो इन्वेस्टर्स का फ़ायदा ही फ़ायदा, इन्वेस्टर्स को किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुँचने देती है Sebi. अब ऐसा इन्वेस्टर को क्यों विकल्प दिया गया था और क्या हुआ था उस फ्लेक्सी कैप फंड में? तो वहाँ पे देखो फ्लेक्सी कैप फंड के अंदर जो वो स्कीम थी उसके अंदर में ऑप्शंस थे कि या तो ज़ीरो टू सिक्सटी फाइव परसेंट आप इक्विटी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ज़ीरो टू थर्टी फाइव परसेंट आप फॉरेन इक्विटी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, and zero to thirty five percent आप काइंड ऑफ डेट इंस्ट्रूमेंट ही समझ लो उसको, थर्ड पार्टी रेपो, उसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जब उसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं तो ये प्योर इक्विटी स्कीम है, लेकिन प्योर इक्विटी स्कीम तो नहीं है, हंड्रेड परसेंट इक्विटी स्कीम तो नहीं है। तो इस कारण से Sebi ने कहा कि आप इन्वेस्टर्स को बहकाने की कोशिश कर रहे हैं, जब इसके अंदर 100% इक्विटी के अलावा दूसरे ऑप्शंस भी है, डेट इंस्ट्रूमेंट भी इसके अंदर में इन्वेस्ट किया जा सकता है, तो फिर आप इसको अपने वेबसाइट पे प्योर इक्विटी स्कीम क्यों कह रहे हैं? बस इतनी सी बात के लिए Sebi ने Notice भेज दिया फ्लेक्सी कैप, सैमको के फ्लेक्सी कैप वाले स्कीम के लिए, Samco Mutual Fund को, और वहाँ पे इन्वेस्टर्स को ये दो ऑप्शन दे दिए कि चाहो तो रहो, चाहो तो एग्जिट कर लो, और आपको एग्जिट लोड भी नहीं लगेगा और 15% पर एनम का आपको इंटरेस्ट रेट भी मिल जाएगा। ये तो एक कारण हुआ इस फंड हाउस का। दूसरा इस फंड हाउस का कारण था क्या कि ये stress tested mutual funds, stress tested mutual fund, इन्होंने अपना टैगलाइन वेबसाइट पे भी और ऐड भी आप इनका देखेंगे तो स्ट्रेस टेस्टेड म्यूचुअल फंड ऐसा करके ये ऐड चलाते थे, बहुत सारे ऐड चला रहे थे अभी।
तो फिर Sebi ने वही किया कि क्या होता है ये स्ट्रेस टेस्टेड म्यूचुअल फंड, क्या होता है, मजाक चल रहा है यहाँ पे। Notice भेजा कि इस टैगलाइन को पहले चेंज करो, तो फिर कंपनी ने इस टैगलाइन को stress tested mutual fund tagline को चेंज करके hexa shield tested mutual fund बना दिया गया है, hexa shield tested investment tagline को बना दिया गया है। तो ये दो चीज़ों के लिए Notice भेजी गई Sebi के द्वारा Samco Mutual Funds को। अब सोचो इतनी छोटी-छोटी चीज़ों पे जब रेगुलेटर हमारा ध्यान रखता है तो कितना ज़्यादा सेफ हमारा पैसा म्यूचुअल फंड के अंदर में, कोई भी फ्रॉड या कुछ भी आ, गलत चीज़ होने होए होते होते ही Sebi उसको रोकने की कोशिश करता है ज़्यादातर जगहों में। पर फिर भी दुनिया में इतनी सारी चीज़ें हैं तो लोग निकाल लेते हैं रास्ता, बट 99.99% केसेस में Sebi एकदम चौकन्ना रहता है कि इन्वेस्टर्स को कैसे सुरक्षित रखा जा सके, इन्वेस्टर्स का पैसा कैसे सुरक्षित रखा जा सके। तो एक छोटा सा इंसिडेंट था जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये बताने के लिए कि आपका पैसा कितना सेफ है म्यूचुअल फंड्स में।